हलो मैं यूट्यूब फैमली वेलकम टू अनु क्रोशिया का एक डिजाइन जिसे आप शॉल भी बना सकते हो जैकेट शुराग या बफलर भी बना सकते हो बहुत ही इजी और फास्ट बरने वारा डिजाइन है जो लोग अभी क्रोशिया सीख रहे हैं मतलब बिगनर्स उनके इसके लिए भी बहुत ही इजी डिजाइन है वह अराम से बना सकते हैं इसके लिए मैंने जो वोल यूज किया है वहर 4 प्लाइव और जो क्रोशिया का हुख है उसका साइज है 1.6 mm ठीके फैंस तो सबसे पहले हमें 32 चेन बनाना है मैंने पैले से बना के रखका है ताकि थो यू करके बहुत ही इजी डिजाइन है आप इससे श्रग, शॉल, स्वेटर, हाफ कोटी कुछ भी बना सकते हो मफलर बना सकते हो बहुत ही प्याड़ी लगती है और बहुत जल्दी बन जाएगी थोड़े से बुल में ही बस यह पूरी लाइन डबल क्रोश इटिंग करके यह बेसिकली दो लाइन का ही डिजाइन है फिर उसी दो लाइन को आपको उपर बढ़ाते जाना है जितना बड़ा आपको चाहिए आपका शॉल, स्वेटर, जैकेट, मफलर उस हिसाप से ही आप बनाओगे तो यह यह तीन चिन बनाएंगे और तीन चिन बना के हमें दो छोड़ के टीसरे में यू करना है एक, दो, तीन और यह हो गया हमारा चार ठीक है डबल क्रोशे ठीक है फेरंश, इसके बाद फिर हमें दो छोड़ना है एक दो और फिर तीसरे में यू करके एक दो तीन चार ऐसे ही हमें पुरी line फिनिश करनी है 4-4 double crochet हर दो chain को छोड़ के मतलब इस नीचे का जो 1st line था उसमें 2 double crochet को छोड़ के तीसरे में हमें यू करके चार-4 double crochet करना है दो तीन चर यह पूरी लाइन करके फिर मैं आपको बताती हूँ तो यह देखी दोस्तों मैंने यह बना लिया है पूरी लाइन यह पूरे दस इस तरह से बने हैं अब सेकेंड लाइन में हमें यह करना है कि हम तीन चेन लेके उपर जाएंगे यूँ करके और फिर हमें इसके बीच में यूँ करके यह जो चेन है यहाँ पर हम इस तरह से 1, 2, 3, और यह हो गया 4 चार करने के बाद हम एक चेन लेंगे और इसके बीच में यहाँ पर आकर यूँ कर देंगे यह देखिए फिर एक चेन लेंगे और इसके बीचों बीच यहां पर एक दो तीन चार एक चेन और यहां पर आकर यूं बंद कर देंगे तो इस तरह का डिजाइन बनेगा यह देखिए मैं फिर से बना के दिखाती हूँ ऐसे हमने एक चेन लिया और एक चेन लेके इसके बीचों बीच एक डबल क्रॉशे दो डबल क्रॉशे तीन और यह हो गया हमारा चार डबल क्रॉशे फिर हम एक चेन लेंगे और यहां पर यूं करके यूं बंद कर देंगे फिर एक चेन लेंगे और यहां पर एक चेन लेंग दो, तीन, चार, एक चेन, यहां आए, इस तरह से बन किया, फिर एक चेन, इस तरह से हमें पूरी लाइन बनानी है, बस यह दो लाइन का ही डेजाइन है friends, ऐसे हमें उपर बनाते जाना है, जितना बड़ा हमें हमारा शौल, स्वेटर, जैकेट या मफिलर चाहिए उसे साफ से हम उतनी लंपाई बनाएंगे और यही डिजाइन है मैं आपको पुरी लाइन फिरिश करके बताती हूं कि थार्ड लाइन में कैसे करना है तो यह देखिए यह मैंने पुरा लाइन बना लिया है इस तरह से आप अगर थ्रेट में बनाएंगे रहागे में या जरी में तो लेस बन जाएगी बहुत प्यारी सी सारी में सूट्स में दुपट्टे में आप कहीं भी लगा सकते हो बहुत ही प्यारा लगेगा यह है तो इसके बीचों बीच यहां पर इसके बीचों बीच हमें एक दो तीन और चार इस तरह से चार डबल क्रॉशे बनाएंगे और बिना कोई चैन दिए फिर इसके बीचों बीच एक दो तीन चर ऐसी हमें पुरी लाइन को खतम करना है यह देखिए बीचों बीच चैन में एक दो तीन चर फिर बिना किसी चैन के आगे बढ़ेंगे एक दो तीन चर यह देखिए ऐसे ही थर्ड लाइन ऐसी होगी फोर्थ लाइन फिर हमें ऐसी करना है एक चैन चार डबल क्रॉशे एक चैन और यहां बन करना है फिर एक चैन चार डबल क्रॉशे बीच और बीच यहां पर फिर यहां पर बन करना है ऐसे करके यही दो लाइन मैं आपको कुछ लाइन बना के दिखाती हूँ पिर आपको अच्छे समझ में आ जाएगा यह देखिए फ्रेंट्स मैंने यह पूरा बना लिया यह मैंने टोटल पूरे दस लाइन बनाए है एक दो तीन चार पाँच छे साथ आट नौ दस और असल में यह फाइव डिजाइन जासा दिख रहा है दोजो लाइन को हमें रिपीट करना है और ऐसे हम बढ़ाते जाएंग एक आफट बना लोगे तो कैसा लगा आपको आज करे डिजयन आच्छ लगा हो तो लाइक करना ऑन यह फ्रेंट्स के साथ शेयर करना और जिन्हों ने अभी तक मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्निज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि कि आपको मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन मिले और आप कुछ भी मिस ना करो थैंक यू फर वाचिंग फ्रेंद्स, टे सेफ, हैपी और हेल्डी, बाई बाई टेक केर